करोड़ों उपाय कर लो, यदि भजन नहीं करते, धर्म से नहीं चलते, भगवान का आश्रय नहीं लिए तो सुखी नहीं हो सकते। देख लेना, जब मन वचन कर्म से एकमात्र प्रभु को अपना स्वामी मान लिया जाता है, अपना जीवन जीवन नाथ के हाथ समर्पित कर दिया जाता है, इतना काफी भगवत प्राप्ति के लिए। पर इतना ही नहीं कर पाते। मन किसी को दिए हैं, वचन किसी को दिए हैं, तन अहंकार ऐसा जाल बुने हुए हैं अहमता ममता का कि वो लगता है भगवान कोई दूसरे हैं। हाँ, भगवान कृपा करे तो हम जो जो अपना माने हैं वो सब सजा रहे और सुख मिलता रहे। भ्रम बड़ा विचित्र बैठ गया, जो अपने वो पराये लग रहे हैं, जो है ही नहीं वो अपने लग रहे हैं, है ही नहीं। तुम्हें लग रहा होगा तुम अपनी पत्नी को जानते हो कौन है, या तुम अपने पति को जानते हो, अपने पुत्र को जानते हो कौन है, कुछ पता नहीं। बस माने हो मेरा पुत्र। आपने पांच भौतिक शरीर का परिचय प्राप्त किया कि उस महान सामर्थ्यशाली भगवद अंश का परिचय प्राप्त किया, दोनों को नहीं जानते हो। अगर जानते होते तो भ्रम नष्ट हो जाता। बेअनजाने में अपना माने हुए हो, और जानो या ना जानो, मानो या ना मानो, प्रभु तो तुम्हारे थे, हैं, रहेंगे। बस ये बात समझ में आ जाए तो निहाल हो जाओ, क्योंकि वही सबके हृदय में बैठे तुम्हें प्यार कर रहे हैं, पत्नी के रूप में, पति के रूप में, पुत्र के रूप में। जब उनसे तुम विमुख होकर व्यवहार करते हो तो वही तुम्हें जलाते हैं। तुम्हारे विपरीत आचरणों का फल तुम्हें क्लेश देता है, अशांति देता है। सन्मुख हो जाओ प्रभु के, तो यही परिवार भगवत प्राप्ति का सहायक साधन बन जाएगा।